संसत का शीद कालिन शत्र सोमवार्श शुरू पियम मोदी ने कहा देश ने नकारात्मक्ता को नकार दिया हारे हुए लोग संसत में अपना गुसा ना निकाले संसत का सीद कालिन शत्र सोमवार्श शुरू हो चुका है चार राज्चु के परिणाम के बाद संसत का ये पहला शत्र है ऐसे मैं पिये मोदी के लोगसभा में पहुंचते ही मोदी सरकार के नारे लगे और परधान मंत्री का जोड़दा स्वागत किया गया इसके बाद संसत की कारवाई को शुरू किया गया संसद शत्र के शुरू होने से पहले मोधी रचार राज्यों के विधानसवाद शुनाव परिणाम को लेकर महत्पून टिपणी करते हुए कहा है कि देश ने नकारात्मक्ता को नकार दिया है जो लोग हारे हुए हैं वे संसद में अपनी हार का गुसा ना निकाले इसके साथ ही उन्होंने विपक्ष के महत्प को भी रेखांकित किया पियम मोदी ने कहा कि लोग तंत्री में पक्ष और विपक्ष दोनों बरावर महतपूर है उन्होंने राजनीतिक विशेशकों से इस चुनाव परिणाम को सकारात्मक तौर पर देश के सामने पेश करने की भी अपील की है पियम मोदी ने कहा कि राजनीतिक गर्मी भड़ी तेजी से भड़ी है चार राज्यों के नतीजे आए हैं बहुत ही उस्ताहा वर्दक परिणाम है ये देश के उच्पल भविश्य के लिए है महिला, यूवा, किसान और गरीब ये ऐसी महत्वपूर जातिया है जिनका एमपावर्मेंट जरूरी है जब आप लोग कल्यान के लिए काम करते हैं तो एंटी इंबेक्सिस फैक्टर खतम हो जाता है तीन राज्यों में बीजेपी की जीत के बाद मोदी ने कहा कि कुछ लोग इसे सत्ता समड तक शुशाशन या पारदर्शिता कहते हैं देश में ये देखा जा रहा है देश ने नकारात्मक्ता को नकार दिया है लोगों की आशंकाओं को मचबूत करने के लिए लोगतंत्र का मंदिर महत्पूर मंच है पियम मोदी न खास्तो और पर अपील करते हुए कहां मैं सभी सदस्यों से अनुरोद करता हूँ कि वितयारी के साथ आए और संसत में पेश विधायों को पत यहन चर्चा करें जानों गरीबों के चार जातियों के शुशक्ती करण के सिद्धांत पर चलते हैं उन्हें जबर्दस समर्थन मिलता है जब जन कल्याण के लिए प्रतिबत्ता हो तो सत्ता विरोधी शब्द और प्रसांगिक हो जाता है